साथ श्रियाकार, यूट्योब चैनल पंजाबी स्कूल विच थाड़ा सार्यांदा स्वागत है आज जैसे Central Board of Scandry Education वलो छापी होई दस्वीज माधी पाठ फुस्तक, साहतिक किरना, पाग दूजा दे, वारतक पाग विचों एक पाठ करांगे इस पाठता से लेख है आदता अते इसे लेखक हन रजिंदर सेंग जी आदता पाठ विच लेखक रजिंदर सेंग जी सानु साड़े रोजाना जीवन विचलियां दो तरहांदी आदतां बारे गल करते हन एक ता ओ आधता हन जड़ियां की चंगियां हन साधी सेथ वस्ते फायदे मन्ध हन पते अपनोन योग हन ओ आधता जिन्ना नू अपना के साधी सेहत चंगि रह सकती है आते दूसरियां ओ आधता हन जड़ियां की बुर्यां हन जड़ियां की छड़न योग हन जिनना नूँ छड़ के अपनी सेथ नूँ ठीक रख सकदे हाँ जे असी ओ आदता अपना ही रख दे हाँ ता साड़ी से हित खराब होंदा खत्रा बने रहनदा है ता आओ इस पार्ट नूँ पढ़िये आटे ओना चंगिया ते माड़िया आदता बारे जानकारी प्रापत करिये ता जो असी अपने जीवन विच चंगिया आदता अपना सकीए ते माड़िया आदता नू छड़ सकीए ता मैं पाठ शुरू कर दियां ते नाल नल तो हनु मैं इस विच और वाले ओक्षे शब्दां दे अर्थरी दस्ती जावांगी असी अपनिया आदता एनिया विगार रखिया हन कि ओना आदता करके असी तंदरुस्त आते निरोग रही नहीं सकती निरोग हुंदा है बिना रोग तो साधी सबतो पहली आदता ए है कि असी स्वेरे बिस्तरे ते अखां खोल दे सार ही स्वेर दी चा यानि की बैट्टी लेंदे हां चा पीन तो बाद साधी अखां ता पूरी तरह खोल जान दिया हन पर उस दा पर बाव साधी सुरीर ते किन्ना हानी कार खुंदा है इस कालनों असी करे जानन दी कोशिश ही नहीं कर दे सबतो पहली माड़ी आदत दसानों इस पहरे विछ पता लग रहा है ओए स्वेरे उड़े नाल चा पीना जेड़नों कि असी बैट्टी केनने अकसान लग दा है कि असी जेड़नी दे चान पी ये साड़ी आखा ही नहीं खुल दिया पर उस सेहत लेई बहुत जादा नुकसान दा एक है सचता ए है कि जो जो अजो की सब्यता दा पर चार हुंदा जा रहा है सड़े समाज विच चादा रिवाज ओना ही जोर फर्दा जा रहा है अज दे इस नवे दौर विच ज्यादा तर लोग ठीक सड़ी तरह स्वेरे उठ़े सार ही चा लेंदे आदी हुंदे जा रहे हैं आदी हुंदे जाना मतलब आदत पैंदी जा रही है उनानुक आते साड़ी तरह ओवी इस काल तो अंजान हान कि सेहतमन आते निरोगी जीवन विच चादी कोई महत्ता नहीं है यानि कि जेस सी सेहतमन ते निरोगी मतलब बिना रोग तो रहन है तर उन्दे विच सानू चा नहीं पिनी चाईगी ठंडे आते यूर्पी देशां दी गल होर है पर पारत जेहे गरन देश विच चादा कोई महत्तव आते अर्थ नहीं है कुछ हालता मिच चानू एक दवाई दे तो औरते वरत्या जा सकदा है सेहत मन आते सुंधरता प्राप्ती दे पخू चा पीना सरा सर एक गल्ठ आदत ही मननी होवे की ता चा जड़ी सेहत आते साड़ी सुंधरता दोना नू एहे गल्ठ परवाप ओं दिये चा एक तरह जहर वंग सरीर विच फ्याल के सड़े सरीर ते अपना अधिकार जमाल लेंदी है ते फिर एक समा अजेहा होंदा है कि असी चा दे बिना रह ही नहीं सकते ता एक अलता तो हनु सारे नुँ पता है कि जड़े लोग चा पींदे है जिस समेते पींदे है उननों उस समेते चा पींदी इन्नी आदत हो जान दिये कि ओ चा बिना रह नी सकते तो इनदा मतलब की होया कि चा ने सड़े सी लीर ते कबजा कर लेया इसनू आदत पैगी है जिवे जड़े नशेडी होंदे उनननों नशेदी आदत रह जान दिये उसे तरह चाव एक नशेवांग भी हो जान दिये चाव इस थाए नी नादा एक अजेहा तात होंदा है जो खूननों शुद नहीं होंदेंदा खून दे गांदुन बाहर नहीं निकलन दिन्दा सिट्टे वजो खून गंदा होंदा रहनदा है ज्यादा चाव इन वालें दिये अक्खा तुहानों हमेशा तुंदलियां अते उदास दिखाई दे निकिया चेहरे ते रुखापन चकिते किते असधारन चिकनापन दिखाई देवेगा इस तो इलावा चानल खून अते नाडियां विच गैज जरूरी उतेजना ओनना नाडियां ठक जान दिया है जिसना स्रीर दी सहन शक्ती कट दी है स्रीर आए दे निकिया निकिया बिमारियां दा के अंदर बढ़े रहन दा है उन जदो चापीन ने आता है जैड़ जरूरी उतेजना स्रीर दे खून ते नाडियां में चाजन दिया है मतलब सभी लोग के अंदर से चापी के बहुत फ्रेश फील कार देया सानों बहुत अनरजी आ जन दिया तो कई ओ जड़ी ज़रूरत ज़्यादा नरजी है ऊस श्रीर नो बहुर ज़्यादा ठखा दुन दिया ज्यादा चापीन वाले नो सर्दी जुकाम वार वार हो ज़ञनदा है साधी बदकिस्मती ए है कि असी सर्दी जुकाम अते बुखारा दी विच चानू दवाई समझते हैं ता इथे लेखक बहुत वड़ा मिथ जो उसनू भी तोड़ रहा है कि जड़ी चाय और सर्दी जुकाम ठीक करन्दा काम करती है वो केंदा है कि सगो ज़्यादा चाय पीन वाले नू सर्दी जुकाम ज्यादा हुनदा है जे असी सहत मदे ते निरोग रहना चौनदे हां ता बैड़ी ती दी आदर सानू छड़ने पवेगी सरीर दे लेख चा विच मजूद थाए नीन पदार्थ हानिकार्ख है पावे था ये नीन नाल ज्यान तन्तू उतेजित हुन दे हां अते फौरी तो और ते सरीर विच ताकत दा अनुवव हुनदा है पर ज्यादा मातरा विच चा पीन नाल उतेजना दे कारण नीन दोड़ जांदी है उन क्योंकि एकवरी ता साड़ी अंदर बहुत जादा एनर्जी आ जांदी है पर उसे जादा एनर्जी दे कारण साड़ी जड़ी नीद है वो इफेक्ट हुनदी है ते नीद नीव दिया तरह आंदी कुछ दिना बाद थोड़ा-थोड़ा सिर्दर्द रहन लगेगा जिस दी दवाई सिर्फ चा हुवेगी ता एवी तुसी हमेशा सुने है जड़ी लोग चाप इंदे जयोंनों चा ना मिले तो ना दा सिर्दर्द हुन लाग जन्दै दिल दी तड़कन वाद जावेगी आते पेट खराब रहन लगेगा ए जहरिला चकर चालदा रहन दा है ते सहत विगड़दी चली जान्दी है ता एक या एक जहरिला चकर जेड़ा की सहत नू विगारदा चला जान्दा है था नीम नाल पाचन किर्या दे अंगा ते भी बुरा असर पेंदा है उन असी देखांगे कि चा जेड़ी है उसाड़ी पाचन किर्या ते किस तरह बुरा असर पोंदी है अंतरियान या नाडियान कठोर बांजान दिया हान उन्ना दी हालत कमजोर हुंदी जावेगी अते इस कारण खादा पिता नहीं पचेगा शरीर दे अंदर जड़िया अंतडियाने जित्थे की आंदरा जित्थे की खाणा हजम हुंदा है ओकी हुंदा है ओक हाड हो जान्दियां चादे कारके पोखना लगन कारण सरीर विच ताकत काट जान्दी है ते रोग निरोद्दक ताकत काट हो जान्दी है उन्जेड लोग चाव इंदे अब बहुत जादा उन्हानों पोख पी काट लगती है उस दा कारण भी होन सानों इस पैरे विच पता लग गया है असी साड़ी एक बुरी आदत होन अगले पैरे विच लेख़क अगली बुरी आदत दी गाल करेगा ओ है असी रात नू सौंदे बहुत कुवेले हां जिस कारके असी स्वेरे जल्दी नहीं उठ सकते होन रात नू कुवेले मतलब लेट बहुत देरना सौंदी आदत दी गाल किती जारी जेडी की साड़ी सेत नू थराब कर दी है इक दो वार चा नू अमरिल समझ के पीन दे हां ताद किते जाके विस्त्रेतों उठ दे हां होन जड़ा बंदा रात नू लेट सोएगा ओ वेले वी लेट ही उठेगा ता ए साड़ी सेत नू किस तरा कराब कर रहा है वो असी होन इस पैरे वीच पढ़ांगे आपने इसे आदत दे कारण साड़ी स्रीर विच आलस रहनदा है चंगा खान पिन देवी स्रीर कम जोर बनिया रहनदा है चेहरे ते कोई रौनक नहीं हुन्दी सदीवी स्थिर्ता बनी रहनदी है आते चेरा हमेश्या उत्रय रहनदा है जेड़े लोग रात में देर तक जाग देया सेरे लेट उत्तेया और ना दे चेरे ते कोई रौनक नहीं हुन्दी इस गल्लों तक जिवे असी जान दे ही नहीं कि सूरज चड़न तो पहला उठ जाना स्तेहत लेई हर पक्खों उत्तम है साड़े विच्चों बहुत लोगे चीज़ जान दे नहीं है या जान के भी अंजान बांदे है कि जे ऐसी सूर चड़न तो पहला उठांगे तो साड़ी सेतली बहुत वधी है स्वेर सार बिस्त्रे दा त्याग करना साड़ी आरेया संस्कृति राइक नियम रहा है मनुखी तन मान तन दे वादे लई रिशिया मुनिया दाविसानू एहु ही सुजा रहा है इस सुजा आजा हुकम विच बहुत वड़ा पेड छुपया है जे तुसी निरोग रहना चौन दे हो जे कर तंदुरस्त रह के जीवन बिताना चौन दे हो जे तुसी संसार विच लम्मी उमर पोगना चौन दे हो ता तुसी कोई वी गलत आदत ना अपनाओ स्वेरे सूरत चड़न तो पहला ही बिस्तर नुख छाट देन वर की वदिया आदत पाओ होन सानु लेखक स्वेरे चलदी उठन दे यानि कि किनना चलदी सूरत चड़न तो पहला उठन दी आदत दी महत्ता बारे दासरे है कि किस त्रह आदत साड़ी जीवन वे बहुत जरूरी है तो साड़ी चंगी सेथले अपनाओनी चाहिदी है जिवेकी असी पुरान जहोर कई तार्मी ग्रंथा मिच जित्थे वी देख देहां उत्थे सूरे निकलन तो पहला उठना लाबदाइक दस्या गया है आयुर्वेदिक नजरिये तो सेरे जल्दी उठना ही अत लाबदाइक है पाव परकाश विच लिख्या है कि जहत्मन अते निरोग मिनुख अपनी जिन्दगी दी राखिली चार कड़ी तड़के उठे उस समय दुखांदा नाश करन लेई परमातमादा सिम्रन करे पाव परकाश गरथ दी गाल हो रही है कि उस विच भी एही द क्या गया है कि स्वेरे चार कड़ी तड़के उठे उस समय दुखांदा नाश करन लेई परमातमादा सिम्रन करे ता मेन गाले है कि स्वेरे चंगी स्वेरे जल्दी उठना जरूरी है सारे विद्वाना दा कहना है कि जिड़े लोग रातनों 10 वई तक वेले सिरसों के स्वेरे सूरचड़न तो पहला ही बिस्त्रे दा मोच छड़ दिल लेहान उना दा सिरीर सदा निरोग रहनदा है तो उना दी बुद्धी वी वद्धी है ता इस्तरा दा लोग का दा सिरीर तंद्रूस रहनदा है नाल ही उना दी बुद्धी उना दी अकल वी वद्धी है सूरचड़न तो कुछ समा पहला नू अमरित वेला कहनदे हैं उस वेले उठ्ठनिल आद्मी जे सरीर वीच रॉनक आथे बालदा संचार हुनदा है कामकरंदा उत्षा जागदा है, सरीर वीच एक नवी किसम दी फूर्ती आजन्दी है जड़े लोग अम्रित वेले उड़ते ने उनना विच नवा एक उच्छा उन्दा एक काम करनी नवी फुर्तिम दी है स्वेरे उठन दे कुछ लाब भी हान इस वेले उठन नल ओजोन नामी हवा साड़े स्रीर नो मिल दी है आते सूर चड़न तो बादो खतम हो जानी है तो ओजोन दा सनुपता ही है कि थ्री मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन वो की हुन देने ओजोन बनाँ देने तो ओजोन किया ऑक्सीजन दा होर जादा शुद रूप उजोन प्राण वाईउ ऑक्सीजन दा ही तूज़ा शुद रूप है इस हवा विच जलन किर्यादी शक्ती ज्यादा हुन दी है इसले इसनुँ वद तो वद मातरा विच लिया जावे ता साड़े सुरीर दे दोश्यान दा शुद्धी करन होर वी चंगी तरह हुन दा है एक वार जागन दे बाद जे असी फिर सौंज आईए ता सुरीर वी चलोडीन दी फूर्ती रह नहीं सकती और कई लोग की कर देया कि चलो पता है कि सेरे उठना लाब दा है कि उठन तो बाद उनना दे सुरीर वीच फूर्ती बिल्कुल नी रहनती इस दे उल्ट आलस बहुत ज्यादा रहनता है किसे वी काम वीच माननी लगता आते फिर ज्यादा समा व्यर्थी बरबाद हो जानता है इस वेले उठन दिमाग वीच इक नवी ताजगी पार बिल्कुल वीच स्वेर दावाता वन अत्यंथ लाब दाए खुंदा है इस वेले उठन वाले नू दिल्दा रोग कदे नहीं हुंदा ओ लम्मी उमर पोगण वाले खुश किसमता विच्यों एक हुंदे हान संसार दे पर सिद व्यक्तियां दी जीवनी जे असी पड़िये तसानु पता लगएगा कि ओ सारे स्वेरे बहुत जल्वी उठते सां इसलेए जिन्ना ने निरोग ते तंदरुस्त रहना है ओ सूरे चड़न तो पहला ही बिस्तर छड़ दे क्योंकि दिन चड़े उठनल तंदरुस्ती नश्ट हो जान दी है मन मलीन रहन दा है सुस्ती ते आलस केरी रख दा है कार, बाहर, दुकान, जद दफ्तर कि ते भी मन नहीं लग दा सूरे चड़न तो बादसों के उठन वाले आँ बारे शिरी विष्णु गुप्त चानक्के ने क्या है जिज्दा पावर्थ ए है ता एक महान विद्वान दे विचार सानु होने थे दस से जानगे कि उसना ने की क्या होना लोका बारे जड़े की सूरे चड़न तों बादसों के उठते है मतलब लेट उठते है जो गंदे कपड़े पहनदा है जो दंदा नू साफ नहीं रखदा जो बहुत खांदा है मंदा बोलदा है आते जो सूरे चड़न जा छिपन वेले सुत्ता रहनदा है ओ चाहे चकर तारी विष्णू ही क्यों ना होवे तावी लच्ष्मी उसनू जड़ जावे तो सानू पता ही है कि मा लख्ष्मी जड़ी है हिंदू माइथॉल्जी जड़ी है कि देवी है ओ विष्णू जी दी पतनी है मतलब ओना नालता हमेशा रेंदी है ता लच्ष्मी नू तांदी देवी क्या जड़ है ता कैंदे जड़े बंदे विच ए बुर्या आता होन गिया ओहो चाहे विष्णू ही क्यों ना होवे लख्ष्मी उसकोल नहीं रवेगी यानि कि उसकोल कदीवी समरिद्धी तांदौलत नहीं आसा दी ते संसार विच सुख नल सारी उमर बतीद करनी चौन देहा ता स्वेर सार उठनदा लच कन ना पावेगा सड़ी तूजी कलती ए है कि स्वेर्दी सेयर नहीं करते अगली कलती साड़ी सामने आवेगी अगली केड़ी , यादत है replace करना चाहिए है सरीरिक मेहनत करनली सब तो चंगा कदम स्वेर दी सेर है उन्जे योग आसना नालवी काफी लाब होंदा है सेर दी आदत पाके पिछो योग आसन शुरू करना होर भी ज्यादा विज्ञान कते लाब दाइक है पहलना सेर कर लो तो उस तो बाद योग कर लो तो बहुत जादा सरीर नू लाब होवेगा सेर दे सिलसले विच एत्यान रखना पवेगा कि सेर खुले मैदान खेट, जंगल जा पार्क विच करनी चाहिए है ताकि मेहनत दे नालना ताजी हवा राही वी सेहत नू लाब मिल्दा रहे सेर दा पूरा लाब लाइन ली हमेशा तेज चलो अते उन्नी देर कुमो जिसनल हलकी ते मिठी जई थकावट हो जाए ते थोड़ा जया पसीना वी आ जावे अग्गे जिमे जिमे समा बीड़ा जावे रोजाना सेर दी दूरी वदाओं दे जो ता सेर किस्तरा शुरू करनी चाहिए है उन्नी सेर करो जिन्देना सेरी नू हलकी जी थकावट हो वे ते थोड़ा जया तो सीना वी आ जावे पर इसायर करनी उनरोग आँच जादा जादा जरूरी है, जिनना दे रोज़दे काम वेचे सुरीरक मिहनत नहीं है उनली साधे बाद के लोग, ले टारेरैंट वाले लोग, उस्टूडे क़िए। हम बैठ के हुंदा है उनना ली सेयर ते योगा बहुत ज़रूरी है हुन इस तो बाद सानु साडे रोजाना जीवन वेच सेह तुम काइम रखनली अगली आदत दा सही पता लगेगा नींद वी साडे निरोग रहन दीक महत्तपूरन नी है गुड़ी नींद लेना स्रीर दे सारे हिस्स्य ते ताड़ विच इस्तित जानदार हिस्स्य नू लोडिन दा अराम मिलदा है अते ओं मुड ताजगी अते फूर्ती प्रापत करलन दे है पाचकरस ज्यादा मात्रा नश्ट हुन्दे है ते नवे सैलर बान दे है खूंदी शुद्धी हुन्दी है ते उस विच वाददा हुन्दा है ता हुन नींद ला साडे सभी विच किन्ना योगदान है वो सानु इस पहरे विच पता ला किया तंतु मुड शक्ती प्रापत करके चेतना पर पूरते चार हुन्द है जिस समय साथ स्री नीद लैंदा अराम लैंदा उस समय साथ स्रीर दे जड़े अंदर ले आंगने उसली नू साफ करनदा कम कर दे हैं इस शरीर विच निरोकताती तंतुरुस्ती विच नींद दा गुड़ास बंदा है दिन पार दे तंद्यां तो थक्या त त्यूटिया अदमी सौझ आदा है पर अजदे इस मारा मारी दे यूग विच इस सदारन गल भी ऐस दारन हो गई है इस सोणा एक बिलकुल नॉमल जी कर ले कि जड़ा बंदत था कर नू नीद आ जेगी पर हुन अजकल एक अनम मारा मारी दे यूग आ गया है कि इक सदारन ज करके क्योंकि बहुत सारे लोकानू सौन विछी दिक्कत अननू नीदी नी आउंदी कुछ लोग ता रात नू देर तक जाग गंदेलेई चाजा कॉफी दी लोड़तों वदवर्तों करते हान। रात पर जाग के अखाते दिमाग नू ठका देंदे हान। अते सरीर दे सारे हिस्यानू स्थिल कार देंदे हान। पावोनानू सौन नहीं से दित्ता जान्दा। सिट्टे वजो लगाता जाग दे रहनाल ओनाता मानसिक संतुलन विगड जान्दा सी। फिर जाता ओ पागल हो जान्दे सान। जा मर जान्दे सान। ए मौत बड़े तरस योग होंदी सी। यानि कि नीद ना उना एक बहुत बड़े सजाई है। ठीक नहीं है। सर्दी आते गर्मी विच सौन्दा भी अपना-पना तांग है। सौन्वेले सरीर नू टुकवा वाता वर्न मिलना चाहिदा है। गरम रूत विच खुले असमान दे हेठा सुत्ता जा सकता है। जदो की सर्द रूत विच 15 डिगरी तापमान वाले कमरे वि शाम वेले हलका पोजन खाना चाहिदा है अते ज्यान तन तुआनू उत्तेजित करनवाले पर संगा, द्रिश्या अते विचारा दा त्याग करके नीद लेनी उत्तम है। सौन तो पहला इस तरह में चीज़ा ना देखो या ना गल करो ना सोचो जिन्ना नाल की तो आड़े शरीर नू पर जादा उत्तेज ना आवे, तो आनू नीद लेन विचे मुश्किल आवे। सौन तो पहला मालिश करन नालते इश्नान करनते वी गुड़ी नीद लोंदी है। जिन्ना लोका नू नीद देर नालोंदी है, ओनानू सवासन, जिन्नू शवासन विगेंदेने हिंदी विच निस्थीति नू पहुंचना चाहिदा है। क्योंकि इस हालत विच नीद सहचे ही आजासादी है। क्योंकि राद दे पहले चार कंटे आवेच गुड़ी नीद लोंदी है, इसलिए उस वेले सुत्ते पए आदमीनू किसे वी तरह दा कोई खलल नहीं ओना चाहिदा। पावे 7-8 कंटे नीद नियम है, फिर वी सहतमन अतेनी रोग रहन ले किन्य कंटे दी नीद ज़रूरी है, इस दा कोई मापदन नहीं है। इक सदारन काम वीचे रुज्य होई आदमीनी 7 कंटे नीद ज़रूरी है, उमर वदननल नीद वी कट जन्दी है, फिर वी अनेक बिर्द आदमीनू 10 कंटे तक दी नीद ज़रूरी है। कई लोकानू लगातार 7-8 कंटे सोना चंगा नी लगता, वो 4 कंटे काम करके सौं जान्दे है। उस्तो बाद दिन वीच काम करके दिन वीच ही 1 कंटे नीद लेके ताजगी प्रापत करलन्दे है। महात्मा गांधी जीनू वी जदो वी समा मिल्दा सी, 11 कंटा नीद लेलेंदे सन। जदो खूब कम करदे, लगातार कम वीच रुज्य रेंदे सन। ताँ कई लोग 1 वरीच 8 कंटे दी नीद नी लेंदे और रात नू 4 कंटे सोन लेंदे आते, दिने 1-2 कंटे राम करलेंद नपोलियन बोनापाट कोडे ते स्वारी कारदे कारदे ही सोन लेंदे सन। बहुत रुज्य रहन दे कारण ओनानू सोन दा समा नहीं मिल्दा सी। अजेहे रुज्य लोग निंग दे ले अपना विशेश तांग लाबलन दे हन। आते सदा काल दे ले नव जीवन प्रापत करलन दे हन। इससे तरह विज्यान दे अध्यापक ने जल्दी सोन दे लाब बारे दसे है। उसने ए सिट्टा कड़िया कि रात नू बारा वजे तो फैनलन दी नींद, रात दे बारा वजे तो बाद दी नींद नालो धुग नाराम दिल्दी है। मानलो कि तुसी रात तत हानू जिन्नी नींद प्रापत होवेगी, उन्नी नींद प्रापत करन दे लेगी तो हानू रात दे बारा वजे तो बाद चार कंटे सोना पवेगा। मतला दस वजे तो बारा वजे तक जिन्ना तानू अराम मिलेगा, जित उसी बारा वजे सोनने हो, तो उन्ना अराम और नहीं चार कंटेश मिलेगा जिन्ना 12 वाज तो पहला सों ते 2 कंटेश मेरे रहे हैं ए अध्या पक अपने विद्यार्थी जीवन में चुरोज रात नों 12 वाजे तो पहला जीमिकर दस वाजे ता सों जान दे सान ते रात नू दो वज़ी उठ जानदे साँ इस तरह रात नू बारा वज तो पहला नी दो कंटे नीन्द 4 कंटे नीन नीन दे बराबर खुंदी है अंते ओ उठ जानदे मतलब कि कुल 4 कंटे सौनदे साँ फिर वी ए नीन झोना ली बहुत हुंदी सी हर एक आदमी नो एक गल समझ लेनी चाहिए दी है कि नीद ना आउंदा पूरा असर स्रीर दे पेंदा है दिमाग आते नाड़ी सिस्टम ते इस दा बुरा असर पेंदा है ज्यादा नीद ता कोई भी नहीं ले सकदा हाँ काट सौनल स्रीर दिहानी जरूर हुंदी है ता एह साड़ा पाठ आता इस विच दी बहुत सारियां माडियां आता ते उननों किस तरह बदल के केडियां चंगिया आता अपनौनियां चाहिए यहां उनना बारे पड़िया जिमें की चाप इंद्यादत छाड़ देनी चाहिजी है सेरे उठके उस तो बाद देर नल नहीं उठना चाहिदा बलकि सूर चड़न तो पहला उठना चाहिदा है फिर स्वेर दी स्यार करनी योगासन करने ते आखिर विच असी पड़या नीद दा महत्तव इस समय सिर नीद लेनी ति जरूरी जिन्नी सिरीरली नीद है वो बहुत जरूरी है ते रात नू बारा वे तो पहला दी नीद जड़ी है वो बाद दी नीद नलो डुगना आराम दिंदी है ता इससाड़ा पार्ट वोनसी इस ता अब्यास हल करांगी अब्यास विच सबतो पहला हान प्रशन उत्तर जिस विच की पहला प्रशन है चा विच केड़ा तत मजूद हुनदा है ता इससाड़ा उत्तर सी इस पार्ट विचो लब सकदे हां चा विच थैनीन नान्दा तत मजूद हुनदा है उस्तो बाद अगला प्रशन है गिष्णो गुप्तन सारल अच्छमी के हो जहे लोकानों छट जिन्दी है ताइस दा उत्तर है जेडे लोक सूरच चडन जा छिपन दे वेले सुपते रहन देहान लक्षमी उन्ना नों छट जान दी है अगला प्रशन है अमरित वेला किसनों केहन देहान ताइस दा उत्तर है सूरच चडन तो कुछ समा पहला नों अमरित वेला केहन देहान अगला प्रशन है विज्ञान दे अध्यापक ने नींद बारे की सिट्टा कर दिया ताइज़ा उत्तर है जल्दी सौंदे लाब बारे दस्ते हुए विज्ञान द्यापक में ए सिट्टा कड़िया कि रात नो बारा वजे तो पहला दी नींद रात नो बारा वजे तो बाद दी नींद तो दुगना अराम दिन्दी है इस तो बाद अगला प्रेशन है नपोलियन बोना पार्ट अपनी नींद की में पूरी करलेंदा सी योगा दे केड़े आसनानाल नींद सहे जही आजानती है तरी जवत्तर है योग दे शवासन नाल नींद सह जही आजानती है इस तो पाद साड़ा अगला प्रेशन है गूडी नीन सौन नाल की हुन्दा है? इस तरह गूडी नीन लैना शरीर दे सारे हिस्या नू लडीन दा अराम मिल जान्दा है ते ओमूर ताजगी ते फूर्ती प्रापट करलन दे हन पाचक्रस जादा मात्रा विच बंदे हन ते शरीर दे मरे सेल नश्ट हुन्दे हन ते नमे सेल बंदे हन खूंधी शुद्धी हुंदी है ते उस विच वादगा हुनदा है इस तरह स्वेरे सारे साड़े जरीर दे अंदर ले दोश मालमूत तर आहीं बाहर निकल जनदे हैं जिस नल स्वेरे चुस्ति पुर्ती थे शक्ति दा संचार हुनदा है इस विछ साधा आकरी प्रिशन है स्यार करंदे की लाभान तो स्यार करनल स्रीर दी कसरत हो जांदी है हते नाल ही फेफड़या नू ताजी हवा भी मिल जांदी है जिस नल की साधा स्रीर तंद्रोस रेंदा है इस तो बाद हान साधे को पाठतो अगए इस विच ओ प्रशन उत्र हान जिनना दे उत्तर तुसी अपने हिसाब ना अपनी creativity अपनी कलातमक्ता देहन सार देने हान इतुहान नूगी लागदा है जिस विच फहला प्रशन है फर्स करो तुसी अपनी काटनीन तो परेशाहन हो इसलिए तुसी की टांग अपनाऊंगे अपने विचार तरक दिया दारूप पर पेश करो तुसी तरक मतलब दलील देके उत्तर देने हान तुसी इस पाठ विच ओभी बहुत सारे टिप ला सक देओ जिवें की काटनी इंदनू ठीक करनली सब तो पहला तां सैर करनी शुरू करांगे तां जो स्रीर नू थोड़ी बहुत थकावट होवे ते स्रीर विच ताजी हवा जावे उस्तो बाद रात नू समय सिर्फ सौन दी कोशिश करांगे सौन तो पहला नहोना, मालिश करनी ये चीज़ा करांगे ते कोई भी इस तरह दा कम नहीं करांगे जिसनल की स्रीर नू उत्तेज ना आवे ते उस्तो बाद असी सौन समय शवासन करन दी कोशिश करांगे जिसनल की साद स्रीर जल्दी सौन वाली स्थिती वीच पहुंच सके तुसी इस तो इलावा भी कुछ लिख सकते हो जो की तो अनू लगगे कि तुसी अपनी नीन नू चंगा करन ली करना चाहोंगे अगला प्रशन है जेकर चानू लोग त्याग देने कि तुसी दसना है कि जेकर चाल सारे लोग पीने बिल्कुल बांदगार देने जिवी कि इससे लेकर ने क्या है तक जड़े लोग इना काम कर देने उक ही करने तैक तुसी संतुलित पहुंच अपनोनी है मतलब कि तुसी दोना पक्खान दा त्यान रखने ता इस विच तुसी अपने हिसाब ना तुसी देखना है कि तुहां नू की लग रहते मैं थोड़े जे था नू इस ता एक गाइडलाइन दे रहनी है क्योंकि चादे जे बाग सारे बंध हो जानगे ता ओना लोग का दी रुजगार ता जाओगा वैसे वी किसे चीज नू बांध करना बिल्कुल कोई solution नहीं हुंदा सब तो वड़ी गाल है कि एक ता ओही लोग चापीं जिना नू की ज़रूरत है जिनने की लेखक ने इस लेख वेच किया कि ठंडे लाग क्या मले लोग का नू ओ थोड़ी बहुत चा ले सकते ने दूसरा इस नू कदी कदाईं एक दवाई दे तोरते लेना भी ठीक है पर सिर्फ इस दे आदत नहीं बहुने चाहिए जी तासे एक संतुलित पहुन साड़ी एही कहेगी कि चा उनिक पियो जिनने की श्रीर नू जुरूरत है तो इस दे आदत ना प्यांदो ता जो इस दे बाग्गा वाले लुका ना कम वी चलदा रवे तिसदा श्रीर वी ठीक रवे अगला प्रेशन है पारत विच योगा दा रिवाज बद रहा है कि तुसी इसकालना सैमत हो कि योग आसना नाल से इतनू तंद्रूस्ते निरोग रख्या जा सकता है योगा दे किसे सादक नल मुलाकात करके सिट्टा करड़ तुसी किसे योग चेड़ा बंदा करता है उसनों मुलाकात करके उसनों पुछना है कि सचमुच योगा आसना नाल से इतनू तंद्रूस्त ते बिना रोगा तो रख्या जा सकता है तुसी इस बारे इंटरनेट तो भी सर्च कर सकते हो ते अपने विचार भी लिख सकते हो अगला प्रशन है अपनिया आध्ता नों पशाननों चंगियां ते बुरियां आततां दा स्वयम लांकन करो ते बुरियां आध्ता नों चड़ं लई उद्दम करके चंगा जीमन बताउन लई यह तनशील हो वो ए वी तानों एक टास्क जिद्ता गया है कि तुसी अपनिया आता दी एक लिस्ट बनाओ कि तरड़िज केडिया आता चंगिया ने ते केडिया बुरिया ने तो फिर कोशिश करो कि इक एक करके अपने बुरिया आता नू छड़ण दी कोशिश करो इस्तो बाद साधे कोल अगला प्रेशन है जोड़े मिलाओ जिस विच की तुहानू दोनों पास से पांच पंच शब्द दित्ते होए हन तुस्यो ना दे साई जोड़े मिलाओने हन जिस विच की पहला शब्द है सिम्रन जिस्दा की जोड़ा बनेगा परमात्मानार उस्तो अगला है नीद जेड़ा की आएगा बिस्तरा उस्तो बाद अगला शब्द है साधे कोल योगा जोकी जुड़ेगा जाके तंदरुस्तिनार अगला शब्द है सूरज जोकी सानू दिन्दा है रोश्नी ते आकरे शब्द है चा जिस विच की हुन्दा है थैनी नादा तत इ तेड़ लिखे समासी शब्दा ने वाक बनाओ, जिस विच की साधा पहला शब्द है वारवार, वारवार दा मतलब हुन दा है दुबारा दुबारा, तैज दा वाक बन सक्दा है, पाठ नुँ वारवार याद करो, अगला है गरम रूत, यानि कि गर्मी दिरूत, आम गरम र आधता ही जीवन टांगल बन जान दिया है, अगला शब्द है सहन शक्ति, तो हाड़े विच किन्नी सहन शक्ति है, ते अगला है जयों-जयों, यानि कि जिवें-जिवें, तै इस दा वाक बन सक्दा है, जयों-जयों मिहनत करोंगे, सफलता मिल दी जाएगी, ता एसी साध आधा पाठा आधा, इस विच असी सरीर नू ठीक रखन वालिया, चंगिया ते सरीर नू बिमार करन वालिया बुरिया आता बारे जानकारी प्रापत किती, यह ङ। पता लग गया सा नू कि कि सतरा आधा आसी बुरिया आता नू छट है त hazards के दिवेंग ते चंगिया आता तेस वीडियो नू लाइक ते शेर भी करो मैंनू देव इस आज़त तानवाद